chattisgarh विधानसभा चुनाव 2023 के दूसरे चरण की 70 सीटों पर मतदान शुक्रवार को संपन्न हुआ। मतदाता सुबह से ही मतदान केंद्रों के बाहर लंबी कतार लगाए नजर आए। bhilai नगर विधायक देवेंद्र यादव अपनी पत्नी के साथ सेक्टर फाइव स्थित मतदान केंद्र पहुँचे और मतदान किया। हाई प्रोफाइल सीट माने जाने वाले bhilai नगर विधानसभा से कांग्रेस प्रत्याशी देवेंद्र यादव सभी के लाडले रहे हैं। मृदभाषी व सरल स्वभाव उनके व्यक्तित्व को और भी निखारता है। यही कारण है कि लोगों के दिलों में वे अमिट छाप छोड़ जाते हैं। बता दें, सभी के लाडले कांग्रेस प्रत्याशी देवेंद्र यादव मतदान करने सेक्टर फाइव पहुँचे। दूसरे चरण के मतदान पर मतदान स्थल पहुंचकर विधायक देवेंद्र यादव ने अपने मताधिकार का उपयोग किया। इस दौरान उनकी धर्म पत्नी डॉक्टर श्रुतिका देवेंद्र यादव भी उनके साथ नजर आई। मीडिया से चर्चा के दौरान उन्होंने इस तरह की जानकारी दी।
देखिए, ऐसा है कि bhilai की जनता जागरूक है। bhilai की जनता पिछले पाँच साल से अनुभव करती है कि कौन जनप्रतिनिधि कैसा काम कर रहा है और उसके हिसाब से वो फैसला देती है। bhilai की जनता ने हमेशा ऐसा फैसला दिया है जिसको लोग जिसके बारे में सोचते नहीं, उस तरह का फैसला bhilai की जनता देती है, क्योंकि bhilai की जनता कैंपेन से ज़्यादा पाँच साल के काम को अनुभव करती है, रिजल्ट पे अनुभव करती है। और मुझे लगता है कांग्रेस पार्टी की सरकार के समय जो bhilai के अंदर भले डेवलपमेंट हो या कम्युनिकेशन गैप जो लीडर और जनता के बीच में पिछले समय में था, उस गैप को फिल किया गया है। तो मुझे लगता है बहुत कंफर्टेबली हम लोग जनता के आशीर्वाद से, ईश्वर के आशीर्वाद से आएंगे। और मुझे पूरा विश्वास है bhilai की जनता, हमारी माताएं, हमारी बहनें, हमारे वरिष्ठगण, हमारे युवा साथी, हमारे कर्मचारी बंधु, हमारे जो मजदूर साथी हैं, श्रमिक साथी हैं, सभी लोग एकजुट होकर कांग्रेस पार्टी के ऊपर भरोसा कर रहे हैं और आदरणीय भूपेश बघेल जी की सरकार वापस बनाएंगे।
ग्रैंड ACN news के लिए शाहीन खान की report.